आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हमारे नीवू के पौदे पर फल क्यों नहीं आते हैं फूल आ जाता है लेकिन फल वरने से पहले ही गिर जाता है तो आज इस टोपिक पर हम बात करेंगे कि नीवू के पौदे से ज़्यादा फल कैसे पाएं नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे आरके गार्डनिंग यूटूब चैनल पर मैं हूँ आपका दोस्त राजेंदर तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं हमारे सामने दो नीवू के पौदे रखे हुए हैं एक नीवू के पौदे पर तो फल बन चुके हैं जबकि हमारा दूसरा जो नीवू का पौदा है उस पर भी अभी बहुत फूल आ रहे हैं जिन लोगों ने निबू के पौदे गमलों में या जमीन में लगाए हुए हैं पौदे के लगाए हुए दो साल या तीन साल हो गए पौदे ने फल नहीं दिये अगर फूल आ जाता है लेकिन फल बनने से पहले वो गिर जाता है तो फूल को गिरने से कैसे रोकें और पौदे पर फल कैसे ज़्यादा पाएं तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको पूरी जानकारी मिल सके और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे जरूर एक वर शेयर करें तो देखिए हमारे दोस्तों इस निवू के पौदे पर सरदियों के मौसम में भी कितने फल बन रहे हैं और बहुत फूल आ रहे हैं अगर आप लोग भी अपने निवू के पौदे से ज़्यादा फल लेना चाहते हैं तो आप बहुत फल पा सकते हैं दोस्तों आपको कोछ छोटे छोटे काम करने होंगे जैसे की निवू के पौदे में कब पानी देना चाहिए कितनी खाद देनी च चाहिए पौदे को कितनी दूप चाहिए तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं हमारे सामने जो दोनों निवू के पौदे रखे हुए हैं इन पौदों को लगवग 6-7 घंटे की तो प्रोपर दूप मिलनी चाहिए सर्दियों के मोशम में अगर हमारे पौदों पर दूप नहीं आएगी तो हमारे जो निवू के पौदे पर जितने भी फूल बनेंगे वो सबी गिर जाएंगे इसलिए हमारे निवू के पौदे को दूप की आवर्शक्ता है चैसे 7 घंटे की दूप तो मिलनी चाहिए इसके अलावा दोस्तों हमारे निवू के पौदे को जादा पानी की आवर्शक्ता नहीं होती है ये तो सर्दियों का मौसम है गर्मियों के मौसम में भी निवू के पौदे को पानी की कम आवर्शक्ता होती है माल लीजिए आप अपते में निवू के पौदे में तीन बार पानी डाल रहे हैं तो आप दो बार निवू के प फानी डालना है और पौदा आपको दूप में रखना है इसके अलावा आप नीवू के पौदे की 15 दिन में एक वार गुडाई जरूर करें क्योंकि दोस्तों हम इन नीवू के पौदों पर हर्टिलाजर का प्रियोग करेंगे तो नीवू के पौदे के लिए गुडाई भी ज पौल मिल जाएगी दोस्तों हमने भी ऐसा ही किया है जब हमारे नीवू के पौदे पर आप फल देख सकते हैं और दोस्तों इनकी मिट्टी हमें कैसी रखनी है जो देखिए मैं आपको बता दूँ आप हमारे जो पौदों की मिट्टी देख रहे हैं दोस्तों ये बुरूर क्या पाएंगे कि हमारे निवू के पौदे पर फूल और फल नहीं आए तीन से चार देने हुए हैं और हमने इनकी एक वर गुड़ाई कीती तो दोस्तों अब मैं इस पौदे की गुड़ाई नहीं करूंगा अब मैं आपको बता देता हूं इसके लिए जो फटलाजर हम यू अब इस 300 ग्राम पानी में दोस्तों हम डाल रहे हैं सर्शों खली खाद दोस्तों ये सर्शों में से बनाया जाता है इसमें से ओल निकाल लिया जाता है जो उसकी खली बचती है दोस्तों उसे सर्शों खली बोलते हैं ये गाए बैसों के खाने के काम आती है और दोस्तों अ आपको सर्षों खली खाद लेनी है जो की प्रॉपर तरीके से बिल्कुल औरगेनिक होती है हमने इस 300 ग्राम पानी में केवल 50 ग्राम सर्षों खली खाद डाल दिया है और डाल देने के बाद में इसे हम एक से दो मिनट ऐसे ही गोलेंगे और उसके बाद मैं लगो 24 गंटे के लिए इसे हम रख देते हैं जिससे हमारा मस्टड केक फटिलाजर बनके तैयार हो जाए और इसका प्रियोग हम अपने पौदों में कर सकें तो मिलते हैं आप से 24 गंटे के बाद हमारे इस फटिलाजर को 24 गंटे हो चुके हैं और 24 गंटे बाद हमारा यह मस्टड केक फटिलाजर अब पूरी तरह से बनके तैयार हो चुका है अब इसका इत्माल हम अपने सवी पौदों में कर सकते हैं क्योंकि सर्दियों के मौसम में मस्टड केक फटलाजर हमारे पौदों के लिए अमिरत से कम नहीं है तो दोस्तों इसे हमने अच्छी तरीके से एक वार हिला लिया है अब इसे हम सीधा नहीं डालेंगे पौदे में क्योंकि इसके अलावा हम और पानी लेंगे एक लीटर देखें, यहाँ पर हमने और पानी लिया हुआ है, अब एक लीटर पानी में इसको हम डायलूट कर लेंगे, और उसके बाद हम अपने निवू के पौदे में डाल देंगे, आप इसका प्रयोग महिने में तीन बार कर दीजिए, आपके निवू के पौदे में फल और फूल दोनों ही आने लगेंगे आपको मैंने कुछ बुनियादी टिपसें बताई हैं निवू के पौदे के लिए अगर आप इनको कर लेते हैं तो आप अपने निवू के पौदे से बहुत ज़्यादा फल ले पाएंगे तो चलिए दोस्तों हम इन पौदों में डाले दे अब दूसरे पौदे में भी डाले देता हूं और इनको रख दूंगा मैं दूप में तो दोस्तों आपको हमारी आज की वीडियो यह कैसी लगी आप हमें कमेंट वाक्स में कमेंट करके बताईएगा जरूर मिलते हैं दोस्तों आपसे एगली वीडियो में ठेंक यू करैंट वीडियो